Hi friends, welcome to Mydvija. आज के वीडियो में जानेंगे वो Top 5 चीज़ें जो breastfeeding mother को confuse करती है, उनके फ्लो के बारे में, उनके मिल्क सप्लाई के बारे में, क्या वो बच्चे का ठीक से ख्याल रख पा रही है, क्या वो बहुत अच्छे से बच्चे के नीड समझ पा रही है, क्या उसके दूध से बच्चे का पेट ठीक से बढ़ रहा है, क्या उसके दूध से बच्चे का वजन ठीक से बढ़ रहा है। ये 5 बातें हर उस माँ को पता होनी चाहिए जो माँ breastfeeding कर रही है। चलिए एक्चुअल वीडियो शुरू करते हैं। पहला पॉइंट जो breastfeeding mother को confuse करता है वो मतलब माइलस्टोन। बच्चे के माइलस्टोन्स एग्जैक्टली कभी होता है, तीसरा हफ्ता, छठा हफ्ता, नाइन्थ हफ्ता, ट्वेल्थ हफ्ता, तीसरा महीना, छठा महीना, नौवां महीना और बारह महीना। ये जो सारी चीज़ें मैंने बोली ये बच्चे के माइलस्टोन्स हैं। माइलस्टोन के आसपास जो भी चैलेंजेस नई माँ को फील होता है उसके बारे में हम लोग एक सेपरेट वीडियो कर चुके हैं। बट याद रखो all of you, around the milestones, मतलब ये जो सारे पॉइंटर्स है जो मैंने आप लोगों को अभी बताया, ये सारे पॉइंट के 4-5 दिन पहले और 4-5 दिन बाद बच्चे थोड़े वियर्ड बिहेव करते हैं, टू मच दूध मांगते हैं, बहुत ज़्यादा क्लस्टर फीडिंग करते हैं, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ करते हैं। तो कई बार breastfeeding माँ को कंफ्यूजन हो जाता है, क्या सडनली मेरा मिल्क सप्लाई तो कम नहीं हो गया, क्यों मेरा बच्चा बार बार दूध मांग रहा है, क्यों मेरे बच्चे का सडनली इस हफ्ते में वजन नहीं बढ़ा। इन सब चीज़ों का कनेक्शन कहीं ना कहीं उनके माइलस्टोन्स है। तो breastfeeding mother को ये काफ़ी हद तक confuse करता है। कई बार मेरे स्टूडेंट अगर मुझे मैसेज करते हैं कि श्रेया पिछले 4 दिन से ना मेरा बच्चा ठीक से दूध नहीं पी रहा है, और मैं पहला क्वेश्चन पूछूंगी बच्चे का एज क्या है, तो बोले लाइक 12 हफ्ते, एंड I tell them ये बच्चे का माइलस्टोन है, कुछ मत करो, अगले 4-5 दिन जैसे जा रहे वैसे जाने दो, सब कुछ बैक टू नॉर्मल आ जाएगा। दूसरा चीज़ breast strike. Breast strike, in fact मैं जितने भी पॉइंटर बता रही हूँ हर पॉइंटर का एक डिटेल वीडियो भी हम लोग My Dvija के ऊपर कर चुके हैं। बट ब्रेस्ट स्ट्राइक मतलब सडनली बच्चा किसी एक ब्रेस्ट से दूध नहीं पीता है या सडनली बच्चा breastfeeding नहीं करता है। तो ये breastfeeding mother को कंफ्यूजन में डाल देता है कि क्या मैंने प्याज खाया इसलिए मेरा दूध का स्वाद बदल गया, क्या मैंने गार्लिक खाया तो मेरे दूध का स्वाद बदल गया, क्या मेरे बच्चे को भी दूध पीने में इंटरेस्ट नहीं है, क्या मेरे बच्चे को बॉटल का आदत हो गया, और बहुत सारे कन्फ्यूजन्स। ब्रेस्ट स्ट्राइक ये बहुत ज़्यादा कॉमन है जहाँ पे बच्चा किसी एक ब्रेस्ट को या दोनों ब्रेस्ट को डिनाई करता है। आपको उस वक्त में ध्यान रखना है कि एक्सप्रेस करके कटोरी चम्मच से थोड़ा सा दूध दो, बट बच्चे को बॉटल से लैक्टोजन नहीं दो, because breast strike ये करीब 2 दिन से लेके कभी-कभी 8 दिन तक भी चलता है। बट इसका मतलब ये नहीं कि बच्चा कुछ भी नहीं करेगा। बच्चा अगर ब्रेस्ट स्ट्राइक पे है तो बच्चा ड्रीम फीडिंग कर सकता है, बच्चा, अ, एक्सप्रेस किया हुआ दूध लेता है, बच्चा स्किन टू स्किन टच में जाता है, और ब्रेस्ट स्ट्राइक आप लोग जल्दी खत्म करने में बच्चे को हेल्प कर सकते हो। थर्ड रीजन, बच्चा बार-बार मुंह टर्न करके मुंह खोल रहा है, ये कई बार माओ को confuse कर देता है कि मेरा बच्चा मुंडी टर्न करके अगर मुंह खोल रहा है मतलब मेरा बच्चा भूखा है। All the mothers out there, हर बच्चा अपने अपने सिग्नल देता है। दिल और दिमाग कॉम्बिनेशन में यूज करो। अगर अभी अभी आपके बच्चे ने 25 मिनट्स फीड किया है, आपका मिल्क फ्लो अच्छा है, बच्चे ने बर्प किया है और उसके बाद 5 मिनट में अगर बच्चा साइड में मुंह करके मुंह खोल रहा है, मतलब आपको भी पता है कि बच्चा भूखा नहीं है, तो फिर बच्चा ऐसा क्यों कर रहा है श्रेया? सकिंग रिफ्लक्स ये अकेला चीज है जो बच्चा लेके पैदा हुआ है, तो ये करना ही बच्चे का आदत का एक हिस्सा है। यस, जब भी एक समय गुजर गया है श्रेया, 45 मिनट्स एक घंटा हो गया, I think बच्चे का खाना खाने का टाइम भी है और बच्चा ऐसे कुछ सिग्नल भी दे रहा है, तो फिर आप लोग उसका कनेक्शन बिल्ड कर सकते हो बच्चे को ऑब्जर्व करने के बाद। बट अगर हर बार बच्चा मुंह टर्न करेगा, या आपके पति ने लिया, आपके लॉ ने लिया और बच्चा मुंह टर्न करेगा, खींचने की कोशिश कर रहा है, मतलब बच्चा भूखा है, बच्चे को लो और दूध पिलाओ। माता नहीं गाय बन के रह जाओगे दूध देने वाली। और आपको एक्चुअली ऐसा लगेगा कि मैं तो 24 घंटे दूध ही पिला रही हूँ, because बच्चा सिग्नल दे रहा है, आप मुंह में दे रहे हो और बच्चा सक भी करता है। क्यों सक करता है? Because वो बच्चे को एक कोजीनेस देता है, एक सिक्योरिटी देता है। तो ये एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन का पॉइंट है कि श्रेया बच्चा मुंडी टर्न करके मुंह खोलता है, इसका मतलब बच्चा भूखा है, ऐसा कंक्लूड नहीं कर सकते। आपको बच्चे का रूटीन, बच्चे का प्रीवियस फीड, कितना क्वांटिटी बच्चे ने लिया, उसके ऊपर डिसीजन लेना है। Fourth point, cluster feeding sessions. पूरे दिन में 2 या 3 बार क्लस्टर फीडिंग सेशंस होता है। अगर आपका बच्चा 15-20 दिन के अंदर है तो इनफैक्ट बार-बार दूध मांगता है। सो क्लस्टर फीडिंग सेशन क्या होता है कि दिन में 2 या 3 बार 1 या 2 घंटे के लिए बच्चा सिर्फ दूध ही मांग रहा है। या जब भी आपका बच्चा बहुत छोटा है तभी बच्चा कॉन्स्टेंटली बार-बार दूध मांग रहा है, थक जा रहा है, थोड़ा सा दूध पीता है सो जाता है, थोड़ा सा दूध पीता है सो जाता है। सो बार-बार दूध मांगना या क्लस्टर फीडिंग के सेशन करना, ये नई माँ को काफ़ी हद तक confuse कर देता है, because ये माँ को कहीं ना कहीं बताता है कि शायद से मिल्क फ्लो बहुत ही कम है, बच्चे का तो पेट ही नहीं भर रहा है, बच्चे को आप लैक्टोजन देके चुप करा दो। घर वालों के सजेशंस वहीं पे चालू हो जाते हैं कि, अ, दू-, तेरा तो दूध भरता ही नहीं है, तेरे तो ब्रेस्ट फुल ही नहीं होते हैं, तेरे तो ब्रेस्ट लीक ही नहीं होते हैं, तेरा तो बच्चा बार-बार दूध ही मांग रहा है, इसका मतलब तेरा बच्चा भूखा रह रहा है, तू बच्चे को ऊपर का दूध दे, गाय का दूध पतला करके दे, बकरी का दूध दे, शक्कर वाला पानी दे, ग्राइप वाटर दे दे, इतने सारे तरीके। इनफैक्ट सजेशंस ये क्लस्टर फीडिंग के दौरान बहुत नई माँ को confuse करता है। So all of you remember, बच्चा मिल्क सप्लाई बढ़ाने की पूरी जिम्मेदारी खुद के ऊपर लेता है। तो पूरे दिन में दो या तीन बार क्लस्टर फीडिंग सेशंस, या बच्चा जब भी बहुत छोटा है तभी ऑफन फीडिंग सेशंस, ये बच्चा इसीलिए कर रहा है ताकि आपका मिल्क फ्लो बढ़ सके। अगर आप में से किसी को मिल्क फ्लो बढ़ाने के लिए कुछ बहुत अच्छा होममेड सोल्यूशन चाहिए तो get in touch with us. Just launching breast milk booster. ये एक बहुत अच्छा आयुर्वेदिक मिक्सचर है जो आपका मिल्क फ्लो बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। आप लोगों को ये मिल जाएगा W W W dot Mydvija dot com पर। सो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको खुद को पता हो कि मेरा बच्चा क्लस्टर फीडिंग सेशन कभी कर रहा है। यूजुअली बच्चा बहुत छोटा है तभी करता है, बच्चा अगर माइलस्टोन के आसपास है तभी करता है, या बच्चा दो घंटे सो के उठा है एट स्ट्रेच तो उठने के बाद बार बार दूध मांगता है वसूल करने के लिए जो टाइम बच्चा सोया है वो। या तो फिर बच्चा कोई नई चीज़ सीख रहा है, जैसे क्रॉलिंग सीख रहा है, टीदिंग आ रहा है, गर्दन पकड़ने के बारे में सीख रहा है, टर्न होना सीख रहा है, पेट पे फिसलना सीख रहा है, इन सब चीज़ों के आसपास बच्चा क्लस्टर फीडिंग मांगता है। उस बच्चे को तभी ज़्यादा एनर्जी चाहिए तो बच्चा आपके ऊपर डिपेंडेंट है तो ज़्यादा मांग रहा है। तो please mamas don't get confuse. Last but not the least, evening colic या इवनिंग बोर्डम। बच्चे शाम में जो रोता है, ये टाइमिंग हर माँ का अलग है। कोई माँ का बच्चा फाइव टू सेवन रोता है, कोई माँ का बच्चा सेवन टू नाइन रोता है, कोई माँ का बच्चा सिक्स टू एट रोता है। किन किन लोगों के बच्चे ग्यारह से एक भी रात में रोते हैं। पूरे चौबीस घंटे में दो घंटे बच्चे इतना रोते हैं जैसे आप लोगों ने पकड़ पकड़ के मारा है। जेन्युइनली स्पीकिंग, बच्चे को आप breastfeeding दो, सो ब्रेस्ट मुंह में है तब तक बच्चा चुप है, बाकी टाइम बच्चा है रोई जा रहा है। बच्चे को लैक्टोजन दे रहे हो तो भी बच्चा चुप नहीं हो रहा है, बच्चे को लेके घूम रहे हो तो भी बच्चा चुप नहीं हो रहा है। तो ये क्या चल क्या रहा है? हम लोग अगेन इसके ऊपर सेपरेट वीडियो कर चुके हैं, बट अभी के लिए इवनिंग कॉलिक या इवनिंग बोर्डम ये बच्चों में बहुत ज्यादा कॉमन है। बच्चा पूरा दिन सोते तो नहीं रह सकता यार। रोना इज द वे जो बच्चा कम्युनिकेट करता है कि बस अभी मुझे बहुत ज्यादा बोर हो रहा है, प्लीज मेरा एनवायरनमेंट चेंज करो, या मेरे साथ कोई एक्टिविटी करो, या प्लीज मेरे साथ कुछ तो करो जो अलग है, जो नया है, जो मुझे मजा देता है। तो आप लोगों को इवनिंग बोर्डम अपने बच्चे के टाइमिंग समझ के अकॉर्डिंगली उसके रूटीन में चेंजेस करना है। अगर ये पांच कंफ्यूजन वाली चीजों को अगर आप कॉन्फिडेंटली क्रॉस कर दोगे तो आपको आपके वंडरफुली जो आप breastfeeding करने वाली मम्मा हो उसके ऊपर डाउट नहीं होगा। See all of you, the very fact breastfeeding अपने आप में एक डिमांडिंग चीज है। कोई भी छोटा सा चीज आपके अंदर अगर कंफ्यूजन क्रिएट करता है तो ये आपका मिल्क फ्लो अफेक्ट करेगा, आप में और डाउट क्रिएट करेगा, लोगों के सजेशन और डाउट क्रिएट करेगा, और आप अलग टाइप के निगेटिव लूप में चले जाओगे।
मैं बहुत सारे स्टूडेंट को जो बोल रही हूँ वही आप लोग को बोल रही हूँ, बस वो एक फेज़ क्रॉस कर दो। लाइफ टाइम का फेज़ नहीं है, एक दिन का, दो दिन का, कुछ घंटों का phase. Just cross it out with confidence, nobody can beat you. Thank you so much all of you. अगर आप में से किसी को आपके इस जर्नी में मेरा हेल्प चाहिए तो get in touch with us on W W W dot Mydvija dot com. You are a wonderful mother. आप breastfeeding कर रहे हो या आप बच्चे को लैक्टोजन दे रहे हो, लैक्टोजन पीने वाले मम्मास, लैक्टोजन पीने वाले बच्चों के केस में भी आपको ये सारे कन्फ्यूजन्स हो सकता है। बट सब लोग प्लीज़ याद रखो, just cross this phase and you shall be absolutely okay. Thank you so much all of you. अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, लाइक करना और कमेंट बॉक्स में लिख के हमें ज़रूर बताना आपने अभी अभी कौन सा कन्फ्यूजन फेस किया है। Thank you so much all of you. Have great time and bye.